तो देखो हम लोग एनसीईआरटी का टॉपिक ट्वेल्थ क्लास का ही पढ़ रहे हैं आज, ठीक है। आज भी हम ट्वेल्थ ही पढ़ा रहे हैं। टॉपिक का नाम क्या है? डिकम्पोजिशन। ecosystem को चलाने के लिए, है ना जी, आपको बहुत सारा फैक्टर चाहिए, है ना। उसमें से दूसरा फैक्टर आज पढ़ा रहे हैं। कल हम एक आपको प्रोडक्टिविटी बता दिए थे, आज आपको हम बताने वाले हैं डिकम्पोजिशन। इसका शुद्ध हिंदी है ना, अपघटन होता है जी, ठीक है। विघटन, विघटन मतलब तोड़ फोड़ना, या आप इसको आप एक नॉर्मल इंग्लिश में बोलिए या नॉर्मल हिंदी में बोलिएगा तो सराने गलाने की प्रक्रिया पढ़ा रहे हैं आपको हम, ठीक है। कोई चीज़ सर क्यों जाता है सर, कोई गल क्यों जाता है? फॉर एग्जाम्पल के तौर पे तुम देखिए, तुम लोग देखे हुए होंगे कि आप फल का सब्जी का टुकड़ा सबको आप फेंक देते हैं किसी कॉर्नर में, तो कुछ दिन बाद वो गलने लगता है और सर करके पूरी तरह से मिट्टी में मिल जाता है। यही बात हम लोग पढ़ने वाले हैं। या हम लोग जब, जब मर जाएंगे और हम लोग को जब दफन किया जाएगा तो हम लोग का जो लाश धीरे धीरे क्या होता है, सर करके मिट्टी में मिल जाता है जी, ठीक है। तो जो मिलने सरने गलने की प्रक्रिया ना, उसी को समझाने हम जा रहे हैं तुम लोग, ठीक है। <clears throat> डिकम्पोजिशन क्या होता है उसी को बताने जा रहे हैं जी, ठीक है। एक मिनट, है ना, माइक बंद कर लो जी ताबिंदा, <clears throat> है ना। तो हम आपको डिकम्पोजिशन टॉपिक पढ़ा रहे हैं और डिकम्पोजिशन को पहले अभी आप बेसिक देखिए, फिर उसके बाद मेडिकल का जो लाइन लिखेंगे ना वो इंपॉर्टेंट है। तो डिकम्पोजिशन उसी लड़के को समझ में आएगा जिसको दो वर्ड समझ में आएगा, एक डेट्राइटस, डेट्राइटस किसे कहते हैं, है ना, और डिकम्पोजर, है ना, डिकम्पोजर किसे कहते हैं जी, ठीक है। अगर आपको ये दो चीज़ समझ में आ जाएगा तो आपको डिकम्पोजिशन समझ में आ जाएगा जी, ठीक है। डेट्राइटस किसे कहते हैं? डेड ऑर्गेनिक मैटर को डेट्राइटस कहते हैं जी, ठीक है। डेड ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक है ना, ऑर्गेनिक मैटर को, है ना, डेड ऑर्गेनिक मैटर को इज कॉल्ड डेट्राइटस। इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? डेट्राइटस के नाम से बुलाते हैं जी, ठीक है। अगर आप नहीं समझ पाए तो इसी का एक डिफिनेशन ये है, है ना, डेड रिमेन ऑफ, है ना, मरे हुए कुछ हिस्से, डेड अवशेष, है ना, डेड रिमेन ऑफ, है ना, प्लांट एनिमल, प्लांट और एनिमल का जो मरा हुआ अवशेष होता है सर, उस कॉल्ड, इज कॉल्ड डेट्राइटस, है ना। इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? डेट्राइटस देते हैं नाम। जैसे आपको, है ना, फॉलन लीफ, है ना जी, पत्ता जो पेड़ का झड़ता है, है ना, फॉलन लीफ, है ना, कोई पेड़ का पत्ता टूट के जमीन पे गिरा, वो बात हुआ। या नहीं तो, है ना जी, जैसे अगर हम लोग का कोई हिस्सा कट के अलग हो जाए, है ना, एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर हम लोग का कोई बॉडी का पार्ट्स कट के अलग हो जाता है तो उस पार्ट्स को डेट्राइटस माना जाए। या एक दिन हम लोग खुद ही मर जाएंगे तो हम लोग को क्या कहा जाएगा? डेट्राइटस कहा जाएगा जी, ठीक है। लीटर, लीटर वर्ड समझते हैं ना, पेड़ पौधा का जो पत्ता झड़ के गिरता है उसी को हम लोग लीटर कहते हैं। इसका एक नाम ये भी है लीटर, है ना। तो <clears throat> इस बात को भी आप समझ रहे होंगे। और आइए डिकम्पोजर, डिकम्पोजर का एक नाम और है सर, डेट्रीवोर्स भी इसको बुलाते हैं, है ना जी। डेट्री, डेट्रीवोर्स के नाम से भी इसको हम लोग, है ना, बुलाते हैं जी, ठीक है। डेट्रीवोर्स के नाम से भी इसको हम लोग, है ना, डेट्री, है, डेट्रीवोर के नाम से भी इसको हम लोग बुलाते हैं जी, ठीक है। और सर इसका क्या मतलब होता है, ऐसे ऑर्गेनिज्म that, है ना जी, है ना, दैट ऑर्गेनिज्म, है ना, है ना, हु वर्क ऑन, जो काम करता है सर, वर्क ऑन डेट्राइटस, जो डेट्राइटस पे काम करते हो, ठीक है। या नहीं तो इसको ही हम और करके हम बनाते हैं, ठीक है, इसी लाइन को, है ना, ऑर्गेनिज्म, है ना, वैसे ऑर्गेनिज्म, है ना, दैट, है ना, आपको दैट, है ना, change, change detritus, detritus into, है ना, आपको change detritus into inorganic form, inorganic form में बदल देता हो, ठीक है। उसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, डिकम्पोजर। एग्जाम्पल के तौर पे, है ना, फंगस होगा, बैक्टीरिया होगा, है ना, और अर्थवर्म होगा, है ना, अर्थवर्म, ये सब किसको हम किसमें रखेंगे, डिकम्पोजर में रखेंगे जी, ठीक है। आप लोग को एग्जाम्पल पकड़ना है, ठीक है, डेफिनेशन उतना मायने नहीं रखता है जी, ठीक है। आप उसके बाद आइए आपको हम पढ़ाने चले डिकम्पोजिशन। डिकम्पोजिशन क्या होता है सर, ठीक है। डिकम्पोजिशन का हिंदी में तो हम बोल ही दिए थे तुम लोग को, सड़ाने गलाने की प्रक्रिया, है ना, उसका डेफिनेशन सुनिएगा जो एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है। ये मेडिकल के नज़र से इंपॉर्टेंट है जी। आप लोग चाहो तो दस तरह का डेफिनेशन बोर्ड में लिख के आ सकते हैं, पर आप मेडिकल में जब बैठिएगा तो आपको एनसीईआरटी का लाइन याद आना चाहिए कि ब्रेक डाउन ऑफ, है ना, ये एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है वैसे, है ना, break down of, break down of complex food substance, है ना, ब्रेक डाउन ऑफ, ब्रेक, है ना, ब्रेक डाउन ऑफ, है ना, break down of complex food substance, complex organic matter, बेहतर ये होगा कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर, है ना, ऑर्गेनिक मैटर, है ना, into, into inorganic form, inorganic, inorganic form या इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, है ना, है ना, सच, है ना, आपको सच प्रोसेस इज कॉल्ड, है ना, ऐसे घटना को या ऐसे प्रोसेस को, ऐसे प्रक्रिया को, सच प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इज कॉल्ड डिकम्पोजिशन। इस घटना को हम लोग क्या नाम देते हैं या इस प्रक्रिया को क्या नाम देते हैं, डिकम्पोजिशन के नाम से बुलाते हैं जी, ठीक है। अगर अभी भी नहीं समझ पा रहे हो तो देखो, मान लो कोई हिस्सा है जो मरा पड़ा हुआ है सर, कोई पेड़ का पत्ता है या कोई लाश है, कोई जानवर है जो मर गया है सर, ठीक है। तो हम सब जानते हैं कोई भी जानवर है वो तो बना होगा ऑर्गेनिक सामान का ना, क्या चीज़ का बना होता है जी, डीएनए आरएनए का ना बना होता है।
डीएनए हुआ, आरएनए हुआ, प्रोटीन हुआ, ये सब चीज़ों का ना बना होता है, कार्बोहाइड्रेट सब होता है इस सब के अंदर में। तो ये सब ऑर्गेनिक मैटर सब कहलाता है है ना जी। तुम सब जानता है कार्बोहाइड्रेट का मतलब C six H twelve O six, इसको ग्लूकोज पढ़िए। प्रोटीन हुआ तो अमाइनो एसिड होता है, डीएनए है तो सर इसमें न्यूक्लिक एसिड सब होगा, फास्फोरस सब होगा। तो सर इस सबको है ना डिकम्पोजर, इस सबको क्या नाम दिए थे, डेट्राइटस, है ना जी, दिख रहा ना फोटोग्राफ, है ना, डेट्राइटस, है ना, डेट्राइटस। और, और डेट्राइटस पे कौन काम करेगा, डिकम्पोजर। और डिकम्पोजर क्या करेगा, इस सबको तोड़ तोड़ के सिंगल सिंगल पीस में बदल देगा जी, ठीक है। और इस सब पीस जो बदलेगा ना सर, तो इसमें जो था ऑर्गेनिक सामान, है ना, तो यहाँ हो जाएगा इनऑर्गेनिक सामान, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, फास्फोरस अलग हो गया, कैल्शियम अलग हो गया, है ना, पी एच थ्री हुआ या आपको सल्फर हुआ, ये सब। तो देखो ये सब तो इनऑर्गेनिक फॉर्म हुआ ना, तो ऑर्गेनिक फॉर्म को इनऑर्गेनिक फॉर्म में बदलते हैं सर, है ना जी। तो इस घटना को ही हम लोग क्या नाम देते हैं, डिकम्पोजिशन, है ना। ये भारी बात है जी, डाइजेशन और डिकम्पोजिशन में जमीन आसमान का अंतर है। जब तुम डाइजेशन पढ़ोगे ना एलेवेंथ का, तो डाइजेशन में कहा जाता है कि आपको लार्ज कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक संपाल, लार्ज कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सामान को हम लोग, है ना, सिंपल ऑर्गेनिक फॉर्म में चेंज करते हैं, इसका डाइजेशन। पर यहाँ क्या देख रही हो कि डाइजे यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड तो है सर, लेकिन उसको इनऑर्गेनिक में बदला जा रहा है, यही एक की पॉइंट है। आप ऑर्गेनिक सामान को इनऑर्गेनिक में चेंज करते हो, is called decomposition. हो गया बात खत्म। डिकम्पोजिशन तुम लोग को समझा दिए, है ना, डिकम्पोजिशन पे ज़्यादा घूमना मत कोई भी आदमी, बस ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में चेंज करेंगे सर, तो is called decomposition. मतलब जो भी सामान इस सब के अंदर में होगा सबको इनऑर्गेनिक के फॉर्म में बदल दिया जाएगा, मेटल के फॉर्म में चेंज कर दिया जाएगा। अब आइए मेडिकल का लाइन ये है कि डिकम्पोजिशन कितने स्टेप में होता है जी, ठीक है। तो डिकम्पोजिशन पाँच स्टेप में होता है सर, ठीक है। और आज के बाद आपसे कोई पूछ देगा डिकम्पोजिशन आपको कितने स्टेप में पूरा होता है, तो पाँच स्टेप में लगता है सर, ठीक है, फाइव स्टेप। और सारा स्टेप का सीक्वेंस भी है जी, है ना। पहला है क्या, है ना, फ्रेगमेंटेशन, है ना जी, फ्रेगमेंट फ्रेगमेंटेशन। दूसरा है लीचिंग, लीचिंग, है ना जी, लीचिंग। तीसरा है, है ना जी, तीसरा हो जाता है सर आपको, है ना, कैटाबोलिज्म, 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 है ना। चौथा है आपको ह्यूमिफिकेशन, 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 है ना। और पांचवा है और लास्ट है मिनरलाइजे-, मिनरलाइजेशन, है ना जी, मिनरलाइजेशन, है ना। ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, है ना। पाँच स्टेप में आपको डिकम्पोजिशन होता है सर, है ना। आप डिकम्पोजिशन के बारे में पढ़िएगा, पाँच स्टेप में पूरा होता है। बिहार बोर्ड वाले बच्चे के लिए है ना ये सब आपको, है ना, फाइव मार्क्स में पूछेगा कि डिकम्पोजिशन क्या है और इसको पूरा स्टेप बाय समझाइए। और नीट एस्पिरेंट को, है ना, फ्रेगमेंटेशन का आपको डेफिनेशन पूछेगा, लीचिंग का डेफिनेशन पूछेगा, कैटाबोलिज्म का डेफिनेशन पूछेगा, ये सब का डेफिनेशन पूछा जाएगा जी, ठीक है। तो आप लोग को ये सब बात भी याद रखना है जी, ठीक है। तो <clears throat> मान लीजिए, एक मिनट, मान लेते हैं, है ना, कि एक कागज़ है जी, तुम जो देख रहे हो यहाँ पे, है ना, हम पढ़ाने शुरू भी कर दिए हैं, फ्रेगमेंटेशन पढ़ाने जा रहे हैं अभी आप लोग को, है ना जी, इसको हम लोग पढ़ा रहे हैं जी, फ्रेगमेंटेशन को पढ़ाने जा रहे हैं। अब फ्रेगमेंटेशन को हम एक झटके में आप लोग को समझा देंगे। मान लेते हैं सर कि ये कोई मरा हुआ चीज़ है, ठीक है, इस एक कागज़ जो देख रहे हो आप लोग, ये कोई डेड मैटर है, डेट्राइटस है सर, ठीक है। तो सर डेट्राइटस को है ना सर, पहले सिंपल फॉर्म में तोड़ते हैं सर, टुकड़ों टुकड़ों में बांटते हैं। जैसे एक टुकड़ा हुआ है ना, दो टुकड़ा में बट गया, अब दो से क्या होगा सर, इसको और टुकड़ा टुकड़ा में बांटते हैं सर, ऐसे करके। तो ऐसे करके जो तुम बांट रही हो ना, ये तो मैकेनिकल हुआ ना, इसमें केमिकल का तो कोई तोड़ फोड़ हो नहीं रहा है। तुम बड़ा सामान था, मतलब बड़ा सा पत्ता था सर, मान कोई बड़ा सा लीफ है, और उस लीफ को आप क्या कर रही हो, छोटे छोटे पीस में तोड़ रही हो, it's called fragmentation. बात समझ में आया? When organic matter या when detritus broken down in small piece, है ना, जब डेट्राइटस को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटते हैं सर, it's called, है ना, इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, फ्रेगमेंटेशन। देखो ये सब छोटा छोटा टुकड़ा में बांट दिए ना इस सबको, तो ऐसे घटना को हम लोग क्या नाम देते हैं, है ना, फ्रेगमेंटेशन के नाम से बुलाते हैं। मेडिकल में ये भी क्वेश्चन तुम लोगों से पूछेगा, फ्रेगमेंटेशन कौन करता है, तो तुम जवाब दोगी अर्थवॉर्म, है ना, अर्थवॉर्म फ्रेगमेंटेशन करता है सर, ठीक है। मतलब जैसे कोई पेड़ का पत्ता नीचे उतरा सर, तो अर्थवॉर्म बीच से गुजर के काट के दिया उसको, है ना, छोटा छोटा टुकड़ा में बदल दिया। या इवन बैक्टीरिया सब भी कर सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि फ्रेगमेंटेशन अर्थवॉर्म ही करेगा। कभी तुम कोई पेड़ का पत्ता जब जमीन पे गिरा हुआ देखोगी ना, उसमें छेद बना रहेगा, छोटा छोटा आपको सुराख बना रहेगा जी। इसका मतलब क्या देख रही हो, उसे टुकड़ों टुकड़ों में बट रहा है वो, मतलब हल्का हल्का सा आपको धीरे धीरे बैक्टीरिया से इसको क्या कर रहा है, तोड़ रहा है सर, ठीक है जी। तो सब जब आप बड़े बड़े सामान को छोटे छोटे पीस में तोड़ते हैं, it's called fragmentation. ये एनसीईआरटी बुक में डिफिनेशन लिखा हुआ है, इसलिए हम नहीं लिखेंगे फ्रेगमेंटेशन। समझ में आया जी? इतना बड़ा लाश था सर, उस लाश को आप टुकड़े टुकड़ों में बांट दिए हैं जी, ठीक है। एक बार तुम लोग गौर किया होगा, या तुम लोग खुद भी अगर आसपास में कोई कागज है तो उस कागज को फाड़ोगी ना और करीब से देखोगी तो तुमको उसमें से डस्ट निकलता हुआ दिखाई देगा, है ना जी। मतलब छोटा छोटा डस्ट पार्टिकल सब, है ना जी। मतलब जब हम कोई चीज़ को तोड़ते हैं ना सर, है ना जी, तो कुछ ऐसे पार्टिकल्स भी रिलीज होते हैं, ठीक है, जो मिट्टी में जा सकते हो, ठीक है। देखो एक वर्ड आता है, जब हम आप इसको काटेंगे जी, ठीक है, जैसे मान लो कभी तुम कोई चीज़ को काटती हो या फाड़ती हो तो उससे धुआं या धूल जैसा कोई चीज़ निकलता है ना, तो सर जब कभी भी हम फ्रेगमेंटेशन करते हैं सर, ठीक है, तो कुछ केमिकल्स आते हैं सर, ठीक है, वो केमिकल्स तुरंत मिट्टी में मिल जाते हैं। मतलब हम कभी कभी देखिए कोई लाश वाश हो मिट्टी पे पड़ा हो, कोई जानवर का लाश पड़ा हो, है ना, तो देखिए उसके आसपास कुछ आप कुछ कुछ केमिकल सब आपको निकलता रहेगा। जैसे मछली मरा हुआ देखोगे कहीं पे तो उसके आसपास येलो या पीला कलर का या लाल कलर का, है ना जी, आपको केमिकल सब गिरा रहेगा जी, ठीक है। ये बताना चाह रहा है कि तुमको कि मछली आप सड़ रहा है और उसके अंदर का केमिकल सब मिट्टी में जा रहा है जी, ठीक है। सर हम कहना ये चाह रहे हैं कि, है ना, <clears throat> कि जब फ्रेगमेंटेशन होता है, when fragmentation occurs, है ना, when fragmentation fragmentation occurs, जब किसी भी लाश को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटा जाता है जी, ठीक है, when fragmentation occurs then, है ना, then some Some water soluble sorry water soluble है ना, सम वाटर सोलुबल इनऑर्गेनिक सामान, है ना, इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मैटर, है ना, directly go into inorganic matter या न्यूट्रिएंट, है ना, directly go into directly go into goes into soil horizon, है ना, सॉइल होरिजोन में चला जाता है जी, ठीक है। इस कॉल, है ना, इसको हम लोग क्या कहते हैं सर, लीचिंग कहते हैं, ठीक है। हिंदी में समझाने बैठे तुम लोग को तो हम यही बोल रहे हैं कि फ्रेगमेंटेशन के दौरान कुछ कण पैदा होते हैं सर, और वो कण इतने छोटे होते हैं कि आराम से मिट्टी में मिल जाते हैं जी, और प्रेसिपिटेट कर जाते हैं। प्रेसिपिटेट का मतलब समझ गए ना, उसके सरफेस पे आ जाता है झाग के तौर पे। जैसे तुम कभी देखोगे मिट्टी से कोई सामान बाहर आ रहा है, है ना जी, या नमक जैसा कोई चीज़ देखिएगा, है ना, अभी देखिएगा बारिश का सीजन है, पानी जब अब्जॉर्ब हो जाएगा तो पानी के अंदर से नमक सब बाहर आने लगता है, सॉरी मिट्टी के अंदर से नमक सब बाहर आने लगता है। सेम वही बात हुआ जी, जब कोई लाश मरा पड़ा होगा सर तो उसके आसपास, है ना, तुमको साल्ट वगैरह दिखाई देगा, वो साल्ट क्या कहलाएगा, है ना जी, लीचिंग प्रोसेस से आया हुआ नजर आएगा जी। ये लाइन पे ध्यान दीजिएगा, नहीं समझ पाए तो एक बार पूछ लीजिएगा जरूर, है ना। तो हमने आपको बताया कि जब फ्रेगमेंटेशन हो रहा था सर तो कुछ सामान डायरेक्टली मिट्टी में मिल जाते हैं, इस घटना को हम लोग क्या नाम देते हैं, लीचिंग के नाम से बुलाते हैं जी, ठीक है। ठेठ भाषा में समझा दिए लीचिंग। और ये लीचिंग वाला जो साल्ट होता है ना सर, है ना, वो कहाँ चला जाता है सर, ऑन सॉइल होरिजोन पे चला जाता है, मिट्टी के परत बन जाता है सर, एक सॉइल होरिजोन बना लेता है जी, ठीक है, एक परत बना लेता है, ठीक है। और ये परत जो होता है ना अन, है ना, आपको प्रेसिपिटेट फॉर्म में रहता है, है ना जी। प्रेसिपिटेट का मतलब ना एक झाग के फॉर्म में दिखाई देगा जी, ठीक है। कोई भी चीज़ सड़ता गलता है सर तो ये दिखाई देता है, ठीक है। तो <coughs> दो स्टेप पढ़ा दिए हम डाइजेशन मतलब डिकम्पोजिशन का। अब एक टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं जिसका नाम है केटाबोलिज्म, यही इंपॉर्टेंट है जी, ये समझ गए ना तो उसके बाद दो टॉपिक आराम से समझ में आ जाएगा। कैटाबोलिज्म, है ना, कैटाबोलिज्म में क्या होता है, जैसे आपको अभी हम बताए थे कि छोटे छोटे टुकड़ों में हम बांट दिए हैं लाश को, है ना। अब ये टुकड़ा यहाँ पे आ गया, मान लो ये टुकड़ा ये है, है ना जी, तो आसपास से बैक्टीरिया, मैंने ये ओनली को मान लो बैक्टीरिया है, ठीक है जी, ये बैक्टीरिया चल के आएगा इसके पास और अपने अंदर का सारा डाइजेस्टिव एंजाइम इसमें गिरा देगा, सारा खाना पचाने वाला एंजाइम इसमें डाल देगा। मान लो ये जो लाश था ये लाश प्रोटीन का बना हुआ था, ठीक है, इमेजिन कीजिए। तो इस ये क्या करेगा, बैक्टीरिया पहुंचा, फंगस पहुंचा, माने माने ये डेट्राइटस है सर, तो डेट्राइटस के चारों तरफ से बैक्टीरिया पहुंच रहा है, है ना, ये बैक्टीरिया पहुंचा, ये फंजाई पहुंचा, है ना, और ये फंगस और ये बैक्टीरिया क्या करेगा, इस पर आपको केमिकल छिड़क देगा जी, अपने अंदर का डाइजेस्टिव एंजाइम निकालेगा। और ये डाइजेस्टिव एंजाइम क्या करता है सर आपको, है ना, आप डाइजेस्टिव एंजाइम क्या करता है सर ये, है ना, इसको टुकड़ों टुकड़ों में बांट देता है छोटे छोटे पीस में तोड़ देता है जी, ठीक है। इतना छोटा छोटा कर देता है सर कि आपको उनकी ये आराम से इसको निगल ले, है ना जी, इसको खा जाता है जी, ठीक है। थोड़ा सुनिएगा इंग्लिश यहाँ पर का, है ना, कि सर आपको ड्यूरिंग कैटाबोलिज्म बैक्टीरिया फंगस, है ना, सिक्रीट एंजाइम, है ना, on detritus a change into inorganic form. जो भी खाया था ये, है ना, इसको किसमें बदल देगा ये, इनऑर्गेनिक फॉर्म में बदल देगा सर। लेकिन अभी भी सर थोड़ा इनऑर्गेनिक फॉर्म बन तो गया, लेकिन अभी भी बहुत बाकी है काम, ठीक है जी। मतलब क्या कि सर मान लीजिए ये ग्लूकोज का बना हुआ था, तो सर इसको अभी अभी तोड़ा है सर सी सिक्स में, C six H two O six था ना, इसको तोड़ दिया sir C H two O में तोड़ा है, मतलब अभी भी तोड़ना और बाकी है जी, ठीक है, जा रहा बात में। मतलब कि सर जो भी लाश था उस लाश को बैक्टीरिया खाना शुरू कर दिया है। मतलब तुम लोग से पूछ देगा बैक्टीरिया फंगस कब आता है, तो कैटाबोलिज्म स्टेज में आता है। अब वो क्या करता है सर, उस लाश को खाने लगता है, और खाने का प्रक्रिया थोड़ा अलग है सर, पहले उस पर डाइजेस्टिव एंजाइम गिराएगा, उसको तोड़ देगा बाहर में छोटा छोटा पीस में, तब निगल लेगा जी, है ना जी। मान लो थोड़ा देर के लिए ये बैक्टीरिया है, ठीक है, और ये है सर लाश, है ना, <coughs> तो <coughs> फ्रेगमेंट है ये, ठीक है, और इस फ्रेगमेंट पे कौन काम करेगा, बैक्टीरिया, ठीक है। और ये बैक्टीरिया क्या करेगा, इसको अपने अंदर से डाइजेस्टिव एंजाइम इस पे गिराएगा और इसको टुकड़ों टुकड़ों में तोड़ देगा जी, ठीक है। ये मान लो ये टुकड़ा टुकड़ा में बदल गया, अब ये बैक्टीरिया उसको खा लेगा जी, ठीक है। और खाने के बाद जब अपने अंदर से फैकल मैटर निकालेगा जी, ध्यान दीजिएगा, जब बैक्टीरिया इसको खा लेगा या फंगस खा लेगा जी, और जब खाने के बाद अपने अंदर से जब इसको गंदगी निकालेगा, जिससे फैकल मैटर होता है ना, जब ये अपने अंदर से गंदगी निकालेगा तो वो गंदगी ब्लैक ब्लैक होगा जी, ठीक है, ब्लैक कलर का दिखाई देता, एकदम काला रंग का, जैसे नाली का पानी देखते हो ना, या नाली का जो कीचड़ देखते हैं कभी आप, एकदम ब्लैक ब्लैक होता है जी, ठीक है। आप फेंकी थी उसमें जाके सब्जी का टुकड़ा, दस दिन बाद गई तो देखिए एकदम काला कीचड़ बना हुआ है वो, ठीक है। असल में वही है डिकम्पोजिशन, ठीक है। तो <clears throat> डिकम्पोजिशन क्या होता है, तीसरा स्टेप कैटाबोलिज्म के बाद जब बैक्टीरिया इसको पूरी तरह से निगल लेता है सर, तो ये एक है ना फैकल मैटर निकालता है सर, ठीक है जी। और ये जो फैकल मैटर है सर ब्लैक ब्लैक होगा जी, ठीक है, डार्क एमॉर्फस, एनसीईआरटी का लाइन यूज कर रहे हैं, डार्क एमॉर्फस होता है सर, ठीक है। एमॉर्फस समझ में आता है ना आप लोगों को, ये पूछ सकता है नीट में, है ना, डार्क एमॉर्फस है ना सब्सटेंस रिलीज करता है बैक्टीरिया, है ना। डार्क एमॉर्फस सब्सटेंस को ही हम लोग क्या कहते हैं, ह्यूमस कहते हैं जी, ठीक है। उस सब्सटेंस को क्या नाम देते हैं, ह्यूमस, ठीक है। देखिए, ठीक है, इस, इसको आप एक बार देखिएगा लास्ट टाइम, है ना। हम आपको कैटाबोलिज्म पढ़ा दिए, कैटाबोलिज्म का एनसीईआरटी में क्या लाइन लिखा हुआ है और हमने आपको क्या समझाया, तो मैंने यही कहा कि कुछ बैक्टीरिया और फंगस, ठीक है, बैक्टीरिया फंजाई, है ना, कम ऑन फ्रेगमेंट, ये कहाँ आ जाता है, किस पे आ जाता है, कम ऑन फ्रेगमेंट, है ना, और <coughs> फ्रेगमेंट एंड डिग्रेड देम, उसको क्या कर देता है, डिग्रेड माने तोड़ने लगता है जी, ठीक है। By the help of, by the help of, है ना, help of digestive enzyme, digestive enzyme की मदद से बैक्टीरिया जो है, है ना, उसको तोड़ना शुरू कर देता है, फंगस जो है उसको तोड़ने लगता है सर। आफ्टर कैटाबोलिज्म, है ना, आफ्टर कैटाबोलिज्म, कैटाबोलिज्म के बाद, है ना, कैटाबोलिज्म बैक्टीरिया, है ना, बैक्टीरिया या फंजाई रिलीज, है ना, फंगस रिलीज करता है, है ना, रिलीज, है ना, डार्क कलर, ये वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, मेडिकल में पूछ सकता है लाइन, डार्क कलर्ड, है ना, coloured amorphous substance, amorphous, amorphous, और यहाँ नहीं जगह है इसलिए यहाँ लिख रहे हैं, amorphous, dark colour amorphous substance, है ना, डार्क कलर एमॉर्फस सब्सटेंस निकालता है सर, है ना, dark colour amorphous substance known as, है ना, known as, known as humus, उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ह्यूमस के नाम से इसको हम लोग बुलाते हैं, सॉरी ह्यूमन लिखा गया था, ह्यूमस, ठीक है, ह्यूमस के नाम से आते थे। इस स्टेप को कहते हैं सर ह्यूमिफिकेशन, ह्यूमिफिकेशन, ह्यूमिफिकेशन के नाम से बुलाते हैं। आप किसी बच्चे को समझाने बैठे होगे ना आप लोग, तो उसको बोलना देखो कि नाली में जो काला कीचड़ देख रहे हैं ना, वही काला कीचड़ क्या है, ह्यूमस है। और वो ह्यूमस जो बना है, इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, ह्यूमिफिकेशन। एमॉर्फस का मतलब समझते हैं, जिसको छुइएगा ना तो उसका शेप चेंज होता है। सॉलिड दो प्रकार का होता है, क्रिस्टल एक होता है एमॉर्फस। जैसे आप रबर को छूते हैं ना तो रबर देखते हो ना अपने आप को शेप चेंज करता रहता है। ऐसे सॉलिड जो अपना शेप चेंज करता रहता है उसको क्या कहते हैं, एमॉर्फस बोलते हैं जी, ठीक है। तो कीचड़ को कभी तुम लोग देखा होगा तो उसको किसी भी शेप में हम चेंज कर सकते हैं, इसलिए इसके लिए वर्ड इस्तेमाल किया गया एमॉर्फस, ठीक है, समझ में आना जी। ह्यूमस में सर क्या है, ह्यूमस के बारे में देखते हैं कि सॉरी बार बार ह्यूमन ही लिखा रहा है, सॉरी ह्यूमन नहीं ह्यूमस, ठीक है। ह्यूमस जो देखते हैं सर, मान लीजिए काला रंग का कीचड़ होता है सर ये, और ये काला कीचड़ जो होता है ना सर बहुत एक्सेस न्यूट्रिएंट से भरा होता है। एक्सेस न्यूट्रिएंट मतलब बहुत अच्छा खाद पानी, मतलब अमोनिया हो सकता है, नाइट्रेट हो सकता है, है ना, और भी बहुत अच्छा अच्छा सामान यानी कि फास्फोरस का बना हुआ खाद, फर्टिलाइजर, या आपको है ना एक्सेस न्यूट्रिशन होते हैं सर, ये सब चिपक चिपक के रहता है। पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा। हमने आपको बोला था कैटाबोलिज्म में बैक्टीरिया क्या किया, ऑर्गेनिक सामान को इनऑर्गेनिक में चेंज कर देता है। इस स्टेप में, इन दिस स्टेप, है ना, इन दिस स्टेप, है ना, आपको क्या होता है, ऑर्गेनिक मैटर जो था, ऑर्गेनिक मैटर चेंज कर जाता है किसमें, आपको इनऑर्गेनिक में जी, ठीक है। और है ना आपको आता है चौथा स्टेप जिसका नाम क्या है, ह्यूमिफिकेशन। देखो ना हम पढ़ा तो रहे हैं वही चीज़ है ना, डिकम्पोजिशन पांच स्टेप में पूरा होता है और चौथा स्टेप पे तुम लोग आ गए हो जिसका नाम क्या है सर आपको, ह्यूमिफिकेशन, ठीक है। ह्यूमिफिकेशन में क्या होता है कि डार्क कलर का सब्सटेंस बनता है जिसको ह्यूमस बोलते हैं sir. Humus store house of आपको न्यूट्रिएंट है ना, excess nutrient, store house of है ना House of excess nutrient. Nutrient जब भी बोलेंगे ना, इसका मतलब तुम खाद पानी समझना, इनऑर्गेनिक सामान समझना यहाँ पर, है ना। जैसे such as, such as what, such as, है ना सर, अभी कार्बन से बने हुए अभी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स इनऑर्गेनिक सामान बना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल के तौर पे, है ना जी, C A S O four, है ना, एच टू ओ, इस तरह से कुछ सबसे पेरिस प्लास्टर बोलते हैं इसको, है ना, फास्फोरस का सामान, अमोनिया सामान, इस सब बना है सर। इमेजिन करो सब आदमी कि, है ना, <clears throat> जितने भी केमिकल्स बने हैं सो यही बना है, ह्यूमस में ही बना है। और सर ह्यूमस का पीएच भी नीट पूछ देगा तुम लोग से, एसिडिक होता है ये, एसिडिक, है ना। कभी तुमको, है ना, आपको देखिएगा और आप अपने बॉडी से लगाए तो पूरा स्किन जलने लगेगा, कीचड़ में कहीं पैर रखते हैं तो स्किन सब, है ना, इरा, ए, ए, नोचना वगैरह शुरू कर देता है, ए, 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 है ना, ये, इसमें रैश सब आने लगता है just due to the because of, है ना, एसिड के वजह से जी, ठीक है। अब क्या हम कहता, कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पे जब देखते हैं ना जी, ठीक है, मतलब ह्यूमस सब के बारे में यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है। ह्यूमस के बारे में एक बात पहले हम बोल देते हैं कि सर एक कीचड़ है और कीचड़ में ढेरे है सर, मतलब न्यूट्रिएंट का ढेर है, मतलब तुम विश करो कि उसमें खाद पानी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। कहा जाता है इतना ज़्यादा खाद पानी अगर तुम किसी मिट्टी पे डाल दोगे ना, पेड़ के नीचे डाल दो, मतलब कोई पेड़ लगाई हो और उस पेड़ में जाके डायरेक्ट नाला का जो कीचड़ है उसको रख दो तो ये पूरा पेड़ को सुखा देगा, इतना ज़्यादा पावर है इसमें जी, है ना। कहते हैं ना एसिडिक होता है और इसमें सारा न्यूट्रिएंट एक जगह पे है जी, ठीक है। तो तुम समझ गए होगे सर अगला स्टेप यही बोलेंगे सारा न्यूट्रिएंट को अलग अलग करना होगा, है ना जी। ये सब चिपक चिपक के रह रहा है, nitrogen, ammonia, calcium, phosphorus, sulphur, ये सब सट सट के रह रहा है सर। तो सट सट के रहेगा तो सर सबका पावर बढ़ जाएगा ना, और ये पावर जो बढ़ेगा तो कोई भी चीज़ के लिए नुकसानदेह होगा, इस सबको हट के रहना होगा सर, ताकि सर हम डिकम्पोजिशन पूरा मान सके। मतलब ये डिकम्पोजिशन पूरा नहीं हुआ है, और डिकम्पोजिशन में तो आप बोले थे इनऑर्गेनिक बनाएंगे, ये थोड़े हम बोले थे कि इनऑर्गेनिक का आपको मिक्सचर बनाएंगे, मिक्सचर नहीं बनाना है, इनऑर्गेनिक का सिंपल फॉर्म बनाना है जी। ह्यूमिफिकेशन जो यही होता है जी, ठीक है। अब देखो, है ना, <clears throat> यहाँ तक कोई दिक्कत ना हुआ जी, समझ में आ रहा ना, ट्वेल्थ के बच्चे को के तरह समझा रहे हैं अभी आप लोगों को। मेडिकल का लाइन थोड़ा देर बाद हम आपको बोलना शुरू कर देंगे, ठीक है। अब पॉइंट ये है, है ना, फिर से एक कहानी सुनो यहाँ पर, ठीक है। कहना है क्या, दो कहानी सुनाएंगे तुम लोग को, ठीक है। एक कहानी है, मान लो कि जो माँ बाप अपने बच्चे को कितना लाड़ प्यार से पाला जी, ठीक है, आ, वही बच्चा है ना माँ बाप को है ना धक्के मार के अलग कर देता है। देखोगे ये सब फिल्म में दिखता है, रियल लाइफ में नहीं होना चाहिए ऐसा कुछ भी। फिल्म में देखोगे बहुत सारे पुराने पुराने फिल्म में कि है ना, बच्चा को बड़ा किया माँ बाप पाल पोस करके, ठीक है, अब बच्चा जब बड़ा हुआ अपने पैर पे खड़ा हो गया तो अपने माँ बाप को ही इग्नोर करने लगा, तो ये गलत बात है सर, ठीक है, इसका हम यूज करेंगे जी, ठीक है। या दूसरा एक कहानी सुनो, दूसरा कहानी है क्या कि एक जगह तुमको पता चला कि यहाँ से दस किलोमीटर के बाद, है ना जी, दुश्मन सब है, ठीक है, और दुश्मन के पास कदम हजारों तरह का हथियार है, हजारों तरह का आपको यानी कि उसके पास, है ना जी, आपको बम है, केमिकल्स है, कुछ भी है सर, तो तुम वहाँ जाने से डरोगी ना, क्योंकि वो तुमको मार सकता है, ठीक है, तुम पे हमला कर देगा तो तुम बच नहीं पाओगी, है ना। ये दो, दो तरह का कहानी सुनाए, दोनों कहानी का यूज करते हैं अब हम, ठीक है। देखो तुम लोग खुद देखा है कि फ्रैगमेंट से फ्रेगमेंट से बैक्टीरिया, है ना, बैक्टीरिया और फंजाई ने ह्यूमस बनाया था। तो मतलब ह्यूमस बनाने वाला कौन था? बैक्टीरिया और फंगस। आ, यही बैक्टीरिया फंगस ह्यूमस को बनाया है सर, लेकिन ये बैक्टीरिया फंगस यहाँ पे टिक नहीं सकता है सर। ये टिकेगा ना सर, तो ठीक है, तो इसको है ना कि आप खुद मर जाएगा। मैं कभी बोले थे तुम लोग को ह्यूमस एसिडिक होता है, और जो बैक्टीरिया और फंगस बना, जो माँ बाप अपने बच्चे को बनाया, वो बच्चा अपने माँ बाप को ही हटा रहा है जी। गया बात समझ में? एक लाइन समझ में आया ना? तुम यहाँ पे इंग्लिश क्या बोलोगी, ठीक है, ड्यूरिंग ह्यूमिफिकेशन है ना, it's have anti bacterial property या anti microbial property. Humus have, humus have, humus have anti, है ना, आपको माइक्रोबल एक्टिविटी, ये माइक्रोब्स को ग्रो करने से रोकता है जी, ठीक है, माइक्रोब्स एक्टिविटी मतलब तुम आ, न, जो नाली का जो कीचड़ को हाथ पैर में लगा लोगी ना, तो तुमको बैक्टीरिया नहीं टच करेगा जी, ठीक है, है ना जी। जंगल में जब कोई आदमी फंस जाता है और उसको मच्छर ना काटे और कोई बैक्टीरिया इन्फेक्शन ना हो जाए, तो लोग वो कीचड़ को अपने हाथ पैर में लपेट लेता है ताकि सर उसको इन्फेक्शन से रोक सके। तो ह्यूमस में क्या होता है सर, एंटी माइक्रोबल एक्टिविटी होता है जी, ठीक है। हालांकि तुम लोग नाला का कीचड़ तो नहीं लगाएगा, ठीक है, लेकिन तालाब उलाब में जाओगे तो तालाब में जो कीचड़ सब है वो तो लगा ही लेता है कोई कोई, या नदी में कभी नहाने गए होगे तो नदी के अंदर से जो कीचड़ सब निकलता है लोग सब उसको अच्छे से लगाता है, है ना जी। बात तो वही है, कहीं से भी लगाओ तो वही चीज़ वही प्रोसेस से बना है, ठीक है, थोड़ा घिन कब बढ़ता है। तो एंटी माइक्रोबल एक्टिविटी होता है सर ह्यूमस के पास। ह्यूमस जल्दी किसी बैक्टीरिया को, फंगस को अपने अंदर में ग्रो नहीं करने देता, क्योंकि यहाँ पे ढेरे रखा हुआ है ना, कहते हैं ना मिसाइल का ढेर रखा होगी, बम हथियार का ढेर रखा हुआ है, जिसमें कैल्शियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, अमोनिया सब है सर, है ना जी। तो इस जगह से बैक्टीरिया भागेगा ना जी, क्योंकि बैक्टीरिया ही बनाया इसको, पर बैक्टीरिया यहाँ से दूर भाग रहा है सर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है जी, ठीक है। लेकिन कुछ दिनों बाद जब हवा लगेगा, देखना जब कभी तुम लोग गौर करना कि जब कोई नाली साफ करने आता है ना जी, तो कीचड़ सबको निकाल के बाहर रखता है, और वो कुछ दिन बाद देखोगे ना ठीक हो जाता है, मतलब कलर उसका चेंज करने लगेगा, जो डार्क कलर था वो पेंसिल के कलर में आने लगेगा जी, ठीक है, लाइट कलर में चेंज होगा। इसका मतलब उसका ताकत अब घट रहा है सर, उसके अंदर से बहुत सारा गैस के फॉर्म में बाहर निकलेगा, मतलब carbon monoxide, carbon dioxide gas के फॉर्म में बाहर निकला। अब ह्यूमस ढीला हो रहा है सर, अब इस पर बैक्टीरिया आएगा ना तो सर बैक्टीरिया इसमें ग्रो करने लगेगा जी, ठीक है। अब जब बैक्टीरिया इसमें आएगा सर तो बैक्टीरिया अपना बदला लेगा, इसके अंदर का नाइट्रोजन को हवा में उड़ा देगा, है ना, अमोनिया के फॉर्म में, इसके अंदर का जो फास्फोरस होगा उसको मिट्टी में डाल देगा, है ना, इसके अंदर का जो फास्फोरस को मिट्टी में डाल देगा, इसके अंदर कैल्शियम होगा उसको मिट्टी में डाल देगा, मतलब रद्दी रद्दी उड़ा देगा जी, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को उड़ा देगा, पानी जो होगा उसको वेपर बना के उड़ा देगा। तो जब जब ह्यूमस, है ना जी, ह्यूमस, है ना, सेपरेट सेपरेट इनऑर्गेनिक फॉर्म में बदल जाता है जी, carbon dioxide, calcium, phosphorus, ammonia, है ना, वाटर, इस घटना को क्या कहते हैं, मिनरलाइजेशन के नाम से बुलाते हैं जी। हो गया जी, ट्वेल्थ वाले लड़के सबके लिए समझने वाला लाइन सब यहीं पे आके the end हो जाता है जी, ठीक है। थोड़ा देर में हम मेडिकल का बात करने लगे, लेकिन एक बार आपको रिवाइज करा देते हैं। मैंने आज आपको क्या पढ़ाया, डिकम्पोजिशन पढ़ाया जी, ठीक है।
डिकम्पोजिशन तुम लोग अच्छे से समझ जाओ, इसके लिए पहले डेट्राइटस समझना होगा और डिकम्पोजर समझना होगा। डेट्राइटस किसे कहते हैं? जो मरा गला चीज़ होता है उसको डेट्राइटस बोलते हैं। और इस मरे गले चीज़ को जिस पे है ना कोई भी बैक्टीरिया या फंगस आता है सर, उसको हम लोग डिकम्पोजर या डेट्रीवोर्स के नाम से बुलाते हैं। तो डिकम्पोजिशन है क्या? तो डिकम्पोजिशन है ना ऑर्गेनिक सामान को है ना इनऑर्गेनिक सामान में बदलते हैं सर। इस घटना को हम लोग क्या नाम देते हैं? डिकम्पोजिशन के नाम से, है ना, इस घटना को है ना डिकम्पोजिशन के नाम से बुलाते हैं सर। ऑर्गेनिक सामान का मतलब क्या? कोई लाश वगैरह होगा और उसको तुम किसमें बदल रही हो? अमोनिया फास्फोरस में बदल रही हो, तो इस घटना को डिकम्पोजिशन बोलते हैं जी। डिकम्पोजिशन पाँच स्टेप में होता है sir, fragmentation, leaching, catabolism, humification और मिनरलाइजेशन, ठीक है जी। और पांचों स्टेप जो होता है सर, है ना जी, उसके बारे में हम तुमको बताएँ बारी बारी से। फ्रेगमेंटेशन में सर बड़ा बड़ा जो सामान होता है ना सर, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं सर। तो छोटे छोटे टुकड़ों में जब तोड़ते हैं ना सर, तो कुछ ऐसे सामान बनते हैं जो तुरंत मिट्टी में मिल जाते हैं सर। फ्रेगमेंटेशन के दौरान कुछ सामान मिट्टी में चला जाता है, कुछ सामान, है ना जी। तो इस घटना को क्या कहते हैं? लीचिंग कहते हैं। लीचिंग का मतलब होता है मिट्टी में जब कोई नमक जमा होता है ना सर, उसी को लीचिंग कहते हैं। जैसे तुम है ना कहे थे अभी तुम, जैसे कोई पर्दा उर्दा है उसको जब झाड़ोगे तो डस्ट सब निकलेगा, वो डस्ट सबको तोड़ना थोड़े है सर, वो तो टूटा ही हुआ है और मिट्टी में मिल जाएगा जी। लेकिन अभी भी बहुत सारा फ्रैगमेंट बाकी है, जैसे देख रही थी ये फ्रैगमेंट बाकी है, तो इसको तोड़ने के लिए कैटाबोलिन स्टेप का इस्तेमाल करते हैं। During catabolism bacteria fungus come है ना near to the detritus and secrete है ना व्हाट डाइजेस्टिंग एंजाइम है ना एंड डाइजेस्ट देम है ना इनटू स्मॉल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, और उसको वो खा भी जाता है जी, ठीक है। खाने के बाद जब वो फैकल मैटर रिलीज करता है ना जी, तो वो फैकल मैटर काले रंग का होता है जी, ठीक है। और उस काले रंग के फैकल मैटर को हम लोग क्या नाम देते हैं? ह्यूमस। और कैटाबोलिज्म के बाद जो स्टेप आता है सर, उस घटना को क्या कहते हैं? ह्यूमिफिकेशन के नाम से बुलाते हैं। After catabolism bacteria release dark coloured amorphous substance known as है ना ह्यूमस, ठीक है। ह्यूमस में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट भरा हुआ है सर, बहुत ज़्यादा, मतलब आपकी उम्मीद से भी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट भरा होता है सर। तो इस न्यूट्रिएंट में कोई बैक्टीरिया टिक नहीं पाएगा, मतलब इससे तुम दिमाग लगा ली होगी कि सर इसको एंटी माइक्रोबल एक्टिविटी में रखेंगे। ह्यूमस एसिडिक होता है सर, समझ गए। ह्यूमस एमॉर्फस होता है, समझ गए। और सर ह्यूमस में बहुत दिनों के बाद बैक्टीरिया आएगा सर, क्योंकि सर ह्यूमस अभी बहुत पावरफुल है, इसलिए उसको हवा में रखते हैं। कुछ दिन बाद है ना हवा के संपर्क में आने के बाद क्या होता है उसमें सर फिर से नया बैक्टीरिया आता है, उसको रद्दी रद्दी में तोड़ देता है, मतलब मिनरलाइजेशन में बदल देता है जी। इस पांच स्टेप में डिकम्पोजिशन होता है जी। अब देखो नीट एस्पेरेंट सुनिएगा, है ना जी। डिकम्पोजिशन जो होता है, है ना, डिकम्पोजिशन जो होता है सर, उसमें पांच स्टेप था। एक है फ्रेगमेंटेशन, है ना, एक था लीचिंग, एक था सर कैटाबोलिन, एक था सर आपको क्या मिनरलाइजेशन, और एक क्या था तुमको है ना ह्यूमिफिकेशन। ये तीनों प्रक्रिया है ना ऑन द सरफेस होता है, ऑन the surface. On the surface का मतलब क्या, जमीन पे ही हो जाएगा। मान लो तुम एक कागज रखी हुई हो, है ना, तो इसी को तोड़ने की प्रक्रिया तुम नेकेड आई से देख सकती हो, मेरे कहने का मतलब ये हुआ। और सरफेस पे ही होगा सर, मतलब जमीन पे ही होगा जी। और ये दोनों इन सॉइल होगा जी, ठीक है, ये मिट्टी के अंदर होगा जी, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि एफ एल सी जो है ना सर, एक साथ होता है, साइमल्टेनियसली होता है, मतलब तुमको डिफरेंस जल्दी नहीं मिलेगा जी, ठीक है, है ना, साइमल्टेनियसली आपको ये है ना जी आपको दिखाई देगा जी, ठीक है, समझ में आ रहा है मेरी बात। और जबकि ये दोनों क्या होता है, हाईली स्लो, है ना, ये तो बहुत स्लो होगा क्योंकि हम बोले थे ह्यूमस बन जाने के बाद बहुत दिनों तक बैक्टीरिया घुस ही नहीं पाता उसमें, हाईली स्लो है ना। और आपको क्या होता है सर, आपको है ना टाइम टेकिंग, मतलब हाईली स्लो होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है जी, ठीक है, मतलब ह्यूमिफिकेशन होने में और मिनरलाइजेशन होने में है ना टाइमिंग है लगता है जी, ठीक है। और इस दोनों में सबसे बड़ा कौन होता है, एम बड़ा है जी, ठीक है, है ना, आपको मिनरलाइजेशन प्रोसेस होने में टाइम लगेगा क्योंकि ह्यूमस है, ह्यूमस को मिनरल में बदलने में टाइम लगता है जी, ठीक है। अब दूसरी बात है कि सर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वीवीआई है जी, ये हमको लगता है कि मेडिकल में पूछना चाहिए, अभी तक पूछा नहीं है पर है ना मेडिकल में आना चाहिए सर। डिकम्पोजिशन है ना सर, डिकम्पोजिशन कुछ फैक्टर पे डिपेंड करता है जी। सबसे बड़ा फैक्टर, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन है सर, तो ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कहने का मतलब एरोबिक है ना जी, एरोबिक कंडीशन पे होता है डिकम्पोजिशन। इलान का हिंदी पकड़ो है ना जी, डिकम्पोजिशन तभी होगा जहां पे ऑक्सीजन हो सर। मोस्ट है ना आपको इफेक्टिंग कैरेक्टर है जी, मोस्ट सबसे ज़्यादा है ना प्रभाव करने वाला कैरेक्टर जी, ठीक है, इफेक्टिंग कैरेक्टर। गया बात समझ में हम क्या बोल रहे हैं, मतलब डिकम्पोजिशन जो देखते हैं है ना ऑक्सीजन पे डिपेंड करता है। जैसे तुम अभी बिस्किट सब खरीद के लाओ तो पार्ले जी का बिस्किट खरीदो, एकदम सील रहता है, पैकेट में रहता है, और तुम उसको 10 दिन रखो 20 दिन रखो तो वैसा का वैसा ही बना रहेगा। लेकिन उसमें तुम पैकेट फाड़ दो और उसको हवा में छोड़ दो तो देखो सुबह से लेकर शाम आते आते तुम उसको पूरा गलने लगेगा और डस्ट में बदलने लगेगा। इससे क्या समझ में आता है सर कि ऑक्सीजन के संपर्क में जैसे ही कोई बैक्टीरिया आया तुरंत क्या कर देगा सर, उसको गलाने की, सड़ाने गलाने की प्रक्रिया शुरू कर देगा, मतलब कैटाबॉलिज्म होना शुरू हो जाएगा जी, ठीक है। तो ऑक्सीजन किसी भी चीज़ को मिलेगा ना तो वो जल्दी सड़ेगा जी, ठीक है, इन कंपेयर सील्ड की वजह से। इसलिए तुम देखते हो जो भी खाने वाला जो सामान सब होता है एकदम सील करके देगा वो, ठीक है, नहीं देगा सील करके तो बदबू आना शुरू हो जाता है जी, ठीक है, है ना, समझ में आ रहा है जी हम क्या होना चाहें। और डिकम्पोजिशन के दौरान मीथेन भी बनता है जी, ठीक है, अगर छूट गया तो हम लिख देते हैं यहाँ पे मीथेन भी बनता है। और जब भी जहाँ पे भी मीथेन बने तो महकेगा, कैसे कोई लाश के आसपास से गुजरोगे आप, है ना, या कोई नाली के बगल से गुजरते हो आप, महकता रहता है, इसका मतलब वहाँ पे मीथेन बन रहा है सर। और मीथेन है ना सर बदबू करवाने में मदद करता है, ऑर्डर निकालता है सर, ठीक है, क्लियर हुआ आसपास के केमिकल के साथ मिल करके। तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है सर, डिकम्पोजिशन तभी होगा जब एयर मिलेगा सर। पर लेकिन सर कोई और भी फैक्टर है जिस पे डिकम्पोजिशन डिपेंड करता है, है ना जी। ये लाइन का समझ गया ना सब लड़का कि डिकम्पोजिशन फास्ट होना चाहिए कब, जब तुम उसको हवा दोगी तब, ठीक है। इसका मतलब हवा नहीं रहेगा तो डिकम्पोजिशन स्लो रहेगा। तो हम अभी आपको बताने जा रहे हैं कि डिकम्पोजिशन कौन-कौन सी चीज़ों पे डिपेंड करता है जी, ठीक है। मतलब फास्ट कब होगा, जब एरोबिक रहेगा, एरोबिक तब बहुत फास्ट होगा। दूसरा टेम्परेचर हाई रहेगा, गर्मी के दिनों में देखोगे जल्दी कोई चीज़ सड़ जाएगा, है ना जी। जैसे मम्मी दाल बनाएँगी या फ्रिज में नहीं डालेंगी तो देखना दोपहर आते आते वो खट्टा हो जाता है जी, ठीक है, मतलब डिकम्पोजिशन होने लगा। टेम्परेचर बढ़ेगा तो डिकम्पोजिशन बढ़ेगा, है ना। और साथ साथ चीनी का कंपाउंड, नाइट्रोजन कंपाउंड कोई बना हो सर, नाइट्रोजन से कोई कंपाउंड बनाया हो, ठीक है, या शुगर, शुगर समझ में आ रहा है ना जी, ग्लूकोज वगैरह से, रोटी वगैरह, है ना, अगर इस सब चीज़ का कोई कंपाउंड है सर तो वो जल्दी सड़ेगा, ठीक है। लेकिन वही जगह पे एन एरोबिक कंडीशन दोगी, है ना जी। एन एरोबिक का मतलब समझ में आ रहा है ना, जिसमें ऑक्सीजन ना हो या लो टेम्परेचर, जैसे फ्रिज में कोई सामान रख रहे हो तो जल्दी नहीं सड़ेगा। और है ना सर, आपको है ना कभी आप लिखिए देखिएगा आपका जो फर्नीचर होता है, जैसे पलाई वगैरह खरीदती हो, या आपका जो खिड़की या दरवाज़ा जो बना होगा एकदम स्ट्रॉन्ग तख्ता सबका बना हो, तख्ता समझ में आ रहा है ना जी, तो हार्ड सेलुलोज, हार्ड सेलुलोज के लिए लिग्निन वर्ड यूज करते हैं, लिग्निन, लिग्निन समझ में आता है जी, है ना, कॉम्प्लेक्स, है ना, कॉम्प्लेक्स सेलुलोज होता है ये, कॉम्प्लेक्स सेलुलोज। जो तख्ता वगैरह जो देखते हैं वो जल्दी नहीं ना सड़ता है, पलंग वगैरह जो खरीदते हैं वो दस साल, दो साल, बीस साल, चालीस साल, पचास, सौ साल तक रहता है जी, ठीक है। तो लिग्निन हुआ, है ना, एनारोबिक कंडीशन, लो टेम्परेचर। और काइटिन, काइटिन जानते हैं ना आप लोग, है ना जी, ये सब जो देखते हैं, क्या नाम है, इंसेक्ट का जो से आपको जो हड्डी जो होता है काइटिन का बना होता है, ये अगर ये सब चीज़ का कोई सामान बना हो तो डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा जी, ठीक है। ये होगा तो फास्ट होगा, फास्टम फास्ट होना चाहिए तो है ना कौन, एरोबिक कंडीशन, स्लो में स्लो होना चाहिए तो एनएरोबिक कंडीशन, हवा नहीं दो तो बहुत स्लो हो जाएगा डिकम्पोजिशन, और आ, हवा दे दी हो, ठीक है, तो वो फास्ट हो जाएगा जी। अगर ये दोनों को कांस्टेंट कर दें तब क्या होगा, टेम्परेचर डिपेंड करेगा, नाइट्रोजन का कंपाउंड या शुगर का बना हुआ कंपाउंड होगा वो जल्दी जल जाएगा जी, जल्दी आपको नहीं क्या होगा, वो पिघल जाएगा जी, ठीक है, सड़ जाएगा। जबकि काइटिन का बना हो, लिग्निन का बना हो, टेम्परेचर कम हो तो वो सामान क्या होगा, देरी से गलेगा जी। हो गया जी डिकम्पोजिशन खत्म, डिकम्पोजिशन हमने पढ़ा दिया, ये पेज हमने पढ़ाया और ये पेज भी हमने आपको पढ़ाया। असल में जो नीट एस्पिरेंट हो तो यहीं से पढ़ना तुम लोग आ जा करके। इसी पैराग्राफ में हमने आपको मेडिकल का लाइन सब दिखाया है। Decomposition largely oxygen requiring process, rate of decomposition control by chemical composition of detritus. Detritus में कैसा केमिकल है उस पर भी डिकम्पोजिशन का रफ्तार डिपेंड करता है जी, और क्लाइमेटिक फैक्टर पे भी डिकम्पोजिशन का रफ्तार डिपेंड करता है जी, ठीक है। उसमें से देख रही हो ये लाइन हाईलाइटर चलाइएगा आप लोग, है ना। इन ए पर्टिकुलर क्लाइमेट और मौसम सही सही है तो डिकम्पोजिशन का रेट स्लो हो सकता है अगर लिग्निन और काइटिन का बना हो कोई चीज़ तो। डेट्राइटस लिग्निन और काइटिन का बना होगा तो वो डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा, लेकिन क्विक हो जाएगा। क्विक माने तेजी से डिकम्पोजिशन होगा अगर वो नाइट्रोजन या water soluble substance like sugar का बना हो तो। टेम्परेचर और सॉइल का मॉइस्चर भी सर इंपॉर्टेंट फैक्टर है डिकम्पोजिशन के लिए, है ना जी। वार्म एंड मॉइस्ट एनवायरनमेंट, है ना, गर्म और नमी वाला जो मौसम रहेगा, जैसे अभी देखिएगा, है ना।
है ना? तो ये पॉइंट पे हम लोग बात कर रहे थे। ये लास्ट का लाइन है वार्म एंड मॉइस्ट इन्वायरमेंट होगा, है ना? तो वो भी डिकम्पोजिशन को फेवर करेगा जी, जबकि लो टेम्परेचर और एनारोबिक कंडीशन होगा तो ये आपको क्या करेगा, डिकम्पोजिशन को होने नहीं देगा। ये पैराग्राफ आप लोग के लिए वीवीआई है जी, ठीक है? इसको पढ़ के देखिएगा जी, ठीक है? माइक बंद कर लो, है ना? माइक बंद कर लो ताबिंदा। समझ में आ रहा जी? ये पार्ट आप पढ़ लीजिएगा। बाकी जो बात है ना जी, वो बच्चा वाला बात है है ना? कल रीडिंग दे देंगे सबका हम लोग, ठीक है? ये जो पॉइंट सब देख रहे हैं, है ना? ये सब जो अभी हम नहीं पढ़ाए हैं आप लोगों को मतलब मतलब थ्योरेटिकली तो समझा ही दिए, पर ये सब जो है ना आपको अपने से भी पढ़ के देखिएगा, हो जाएगा आप लोग को खुद से भी, ठीक है? डिकम्पोजिशन कोई हार्ड टॉपिक नहीं है, आराम से पढ़ोगी तो ये सब अपने से क्लियर कर सकते हैं आप लोग, ठीक है? तो कल हम इसको रीडिंग मार देंगे, कल अलेवेंथ पढ़ाएँगे जी, कल हार्मोन टॉपिक पढ़ाएँगे हम आप लोगों को, तो याद रखिएगा हार्मोन टॉपिक कल हम लोग पढ़ेंगे जी। जितना पढ़ाएँ उसका हम पीडीएफ दे देते हैं और ये यूट्यूब पे डाल देंगे, जिसको छूट गया हो या जिसको दोबारा सुनना हो यूट्यूब पे देख लीजिएगा जी, ठीक है? समझ में आ रहा जी? कंपटीशन का भी थोड़ा सा माहौल तैयार करेंगे, है ना? डीपीपी सब दे देंगे आप लोगों को, ठीक है? तो यहाँ से हम पढ़ाएँ सबको पढ़ के रहिएगा, ठीक है? क्लास एंड हो रहा है, है ना? बाय।